Hello everyone, welcome back to the channel. तो आज की इस वीडियो में मैं आपको मेरा setup दिखाऊंगा और मेरा drawing table और किस तरह से मैं अपनी वीडियोस को शूट करता हूँ। काफ़ी लोग बोल रहे थे कि इस पर एक वीडियो बनाओ, किस तरह से वीडियोस को शूट करते हो, किस तरह का drawing table है। तो आपको इस वीडियो में अच्छे से दिखाऊंगा मेरा drawing table और मैं अपनी वीडियोस को किस तरह से शूट करता हूँ। और हाँ, काफ़ी लोग पूछ रहे थे लाइटिंग्स के बारे में, तो वो भी दिखाऊंगा अच्छे से। तो चलो देखते हैं। सो गाइस, ये है मेरा drawing table जो कि पूरा वाइट है और बीच में ब्राउन है। यहाँ पे चारों तरफ से वाइट ही है, वैसे यहाँ से भी वाइट है और यहाँ से भी। तो इसको कस्टम भी कुछ बना सकते हैं वैसे। और ऊपर मैंने मैट बिछा रखा है यहाँ पे, ये वाला, जो कि बैकग्राउंड के लिए काफ़ी अच्छा लगता है। तो आपको दिखाता हूँ टेबल के अंदर क्या क्या है। तो सबसे पहले तो ये ड्रॉवर ओपन करते हैं। तो इसके अंदर तो मेरे डेली की यूज़ होने वाले सारे ड्राइंग मटेरियल्स ही है वैसे। सबसे पहले यहाँ पे pencils, जो कि मैं डेली यूज़ करता हूँ, charcoal pencil and graphite pencil. और यहाँ पे एक दूसरा बॉक्स है जिसमें अपने blending stumps, mechanical pencils और tombow mono zero eraser भी यहाँ पे ही है। तो मैं अलग क्यों रखता हूँ ये, क्योंकि ये चारकोल और ग्रेफाइट में ये सब ब्लैक ब्लैक हो जाता है। तो ये देखो, ये तो अभी पूरा वाइट है ना, तो ये मैं इसमें रखूँगा ना तो ये पूरा ब्लैक हो जाएगा, जो कि वीडियो में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, इसलिए मैंने अलग से रखा है। और machenical pencil भी, क्योंकि ये येलो है इसलिए पूरी ब्लैक ब्लैक हो जाती है, और हो भी रखी है, आप देख सकते हैं। तो मैं इसको बिल्कुल क्लीन करके यूज़ करता हूँ, वीडियोज़ में यूज़ करना है तो, कि वीडियोज़ में अच्छा लगना चाहिए ना इसलिए। और इरेजर्स भी मैंने यहाँ पे अलग से ही रखे हैं क्योंकि वो भी बिल्कुल ख़राब नहीं होने चाहिए इसलिए। और टेप भी जो कि बिल्कुल वाइट ही है, तो मैं ये भी देखता हूँ कि वीडियोज़ में अच्छा लगना चाहिए देखने में भी। बाकी तो यहाँ पे कटर्स है, कुछ कट करना है तो। और यहाँ पे मेरा फ़ोन है जो कि मैं पहले यूज़ करता था, स्टार्टिंग मैंने इसी से की थी, आपने देखी होगी मेरी स्टार्टिंग की वीडियोज़। तो इसको तो मैं यहाँ पे ही रखता हूँ। बाकी इरेजर्स है सारे जो कि मैं यूज़ करता हूँ, और शार्पनर्स है डॉम्स के, लॉन्ग पॉइंट शार्पनर। और यहाँ पे मेमोरी कार्ड्स भी है जो कि मैं वीडियोस के लिए यूज़ करता हूँ। अभी मैं रियल टाइम में ही रिकॉर्ड करता हूँ सारे वीडियोस, इसलिए मैंने ये वन ट्वेंटी एट जी बी का ले रखा है। इस तरह के मेरे पास दो मेमोरी कार्ड्स है वन ट्वेंटी एट जी बी के, जो कि एक तो मैंने फ़ोन में लगा रखा है और एक तो ये है जिसमें काफ़ी सारी फाइल्स है अभी तो, जो कि मैं यहीं रखता हूँ क्योंकि यूज़ होता है ना। तो बस इस ड्रॉअर में तो कुछ इतना ही है, बाकी इसमें दिखाता हूँ आपको। तो इसमें मेरे सारे पेपर्स जो कि मैं यूज़ करता हूँ। वैसे मेरे पास दो ही ब्रांड के पेपर है, एक तो ये वाला है कैंसन का और दूसरा है brushtro का, जो कि मैं सबसे ज़्यादा यूज़ करता हूँ अभी तो। मुझे तो काफ़ी बेस्ट लगता है ये पेपर, ये ख़त्म भी हो रखा है A4 size का। और आप देख सकते हैं मैंने इसमें ड्राइंग्स भी रखी है। वैसे इसमें ए टू साइज़ की ड्राइंग तो आ ही जाएगी जो कि मैंने रखी है, आप देख सकते हैं, जो कि मैंने ड्रॉ की थी ये वाली। और जो मैं हाल ही में ड्रॉ कर रहा हूँ ना, वो भी मैं इसी में रखता हूँ, जो कि ये commission work है और नीचे जो भी मैंने ड्रॉ किया है हाल ही में वो है। और यहाँ पे कुछ टेप्स है जो कि मैं ड्राइंग्स में निकाल के यहाँ पे ही रख देता हूँ, क्योंकि ये दो तीन बार यूज़ हो ही जाती है, इसलिए मैं यूज़ कर लेता हूँ इसको दो तीन बार। तो बस इसमें तो कुछ इतना ही है। बाकी ऊपर है मैट जो कि मैंने मार्केट से लिया था थ्री हंड्रेड रुपीज़ का। काफ़ी लोग बोल रहे थे कि इसकी लिंक दे दो, लेकिन गाइज़ ये मैंने ऑफलाइन बाय किया है मार्केट से। ये वैसे आपको मिल जाएगा फ्लोरिंग की शॉप पे, ये वैसे फ्लोर के लिए ही है, नीचे बिछाने के लिए, लेकिन हमें तो टेबल पे चाहिए, इसलिए मैंने टेबल पे लगा रखा है यहाँ पे। और काफ़ी अच्छा भी लगता है बैकग्राउंड में। और शूट मैं करता हूँ कुछ इस तरह से, ये stand लगा रखा है मैंने। ये वैसे मैंने आपको दिखा रखा है व्लॉग में किस तरह से मैंने ये सेटअप कर रखा है। तो देख लेना व्लॉग में आपको मिल जाएगा Hiren Mistry व्लॉग्स पे। तो ये काफ़ी फ्लेक्सिबल सा है, कहीं भी मैं इसको मूव कर सकता हूँ और किस भी डायरेक्शन से मैं इसको शूट भी कर सकता हूँ। तो मेरे कुछ साइड के शॉर्ट्स होते हैं ना, वो मैं कुछ इस तरह से शूट करता हूँ यहाँ से, और ऊपर के तो सिंपली यहाँ से ही कर लेता हूँ। और बाकी फोटोग्राफ को देखने के लिए मैं ये टैबलेट का यूज़ कर रहा हूँ अभी, जो कि है लेनोवो का। तो ये सिंपल टैबलेट है, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, सिर्फ फोटो देखने के लिए मैं यूज़ करता हूँ। और यहाँ पे एक चार्जर है जो कि मैंने यहाँ पे लगा रखा है। तो काफ़ी लंबी लंबी वीडियो शूट करनी होती है ना drawing videos, इसलिए मैंने चार्जर यहाँ पे ही रखता हूँ और लगा के ही शूट करता हूँ कि जल्दी जल्दी ख़त्म हो जाती है चार्जिंग फ़ोन की, इसलिए मैं यहाँ पे इसको लगा के ही शूट करता हूँ drawing videos. और अगर आपको ये नीचे दिखाऊँ तो यहाँ पे मेरे सारे ड्राइंग मटेरियल्स ही है। तो ये कुछ इस तरह से निकल जाता है यहाँ पे। तो इसमें सारे मेरे ड्राइंग मटेरियल्स ही है जो कि एक्स्ट्रा है, जो कि मैंने यूज़ नहीं किए है। अगर मैं आपको दिखाऊँ तो यहाँ पे टेप्स है, pencils है आर्ट लाइन की, जो कि मैंने एक्स्ट्रा बाय कर रखी है, और कलर pencils है, ऑयल पेस्टल्स है, वाटर कलर है। तो बस कुछ इतना ही है जो कि मैंने एक्स्ट्रा बाय कर रखा है। अगर ख़त्म हो जाए तो मैं इसमें से यूज़ कर सकूँ इसलिए। और यहाँ पे एक दूसरा भी है। तो यहाँ पे तो सब पैकिंग का सामान है जो कि मैं commission work को पैक करने के लिए यूज़ करता हूँ, जो कि टेप्स है और फिक्सेटिव स्प्रे है, जो कि काफ़ी यूज़फुल है प्रोटेक्ट करने के लिए ड्राइंग्स को। सो गाइस अब बात करते हैं लाइटिंग के बारे में। तो ये कुछ लाइट्स है जो कि मैं अपनी वीडियोस को शूट करते वक्त यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पे कुछ इस तरह से मैंने लगा रखा है लाइट्स के लिए। तो यहाँ पे ये दो एलईडी बल्ब्स है, अगर मैं इसको ऑन करूँ ना तो कुछ इस तरह की लाइट्स आएगी यहाँ पे। और दूसरी है ये विंडो जो कि काफ़ी नेचुरल लाइट आती है। तो मैं कुछ इस तरह से लाइट्स का यूज़ करता हूँ, नेचुरल लाइट का भी और एलईडी लाइट का भी, दोनों को कंबाइन करके यूज़ करते हैं ना तो काफ़ी अच्छा इफेक्ट आता है ड्राइंग वीडियो में। तो इसलिए मैं दोनों को यूज़ करता हूँ। पहले मेरे पास ये लाइट्स नहीं थी, ये मैंने हाल ही में बाई की है, क्योंकि मैं रात को भी ड्रॉ करता हूँ ना, इसलिए मैंने लाइट्स ले ली है जिससे मैं रात को भी वीडियो शूट कर सकूँ। बाकी दिन में तो मैं इस तरह से शूट करता हूँ, दोनों को कंबाइन करके काफ़ी अच्छी लाइट्स आती है। अगर मैं आपको दिखाऊँ ना तो देखना, मान लो यहाँ पे मैं ड्रॉ कर रहा हूँ ना तो देखो काफ़ी अच्छा इफेक्ट आ रहा है, जो कि आपको काफ़ी पसंद आता है। और वैसे यहाँ भी एक लाइट है जो कि मैंने drawing videos को शूट करने के लिए लगाई थी, लेकिन फिलहाल तो मैं इसका यूज़ नहीं कर रहा हूँ। फिलहाल पीछे एक लाइट है यहाँ पे जो कि मैंने ऑन कर रखी है अभी, तो इसका मैं यूज़ कर लेता हूँ यहाँ पे थोड़ा। और हाँ, अगर मैं टेबल की साइज़ की बात करूँ ना तो यहाँ से फोर फीट होगा और यहाँ पे टू फीट होगा। तो इसमें ए टू और ए वन साइज़ की भी ड्राइंग आसानी से हम ड्रॉ कर सकते हैं। अगर ए टू दिखाऊँ ना आपको तो ये ए टू साइज़ की ड्राइंग है, तो ये बिल्कुल आसानी से आ रही है यहाँ पे कुछ इस तरह से। ए वन इस तरह से नहीं आएगी, उसको इस तरह से ड्रॉ करना पड़ेगा। तो, तो आपने मेरी जो ए वन साइज़ की ड्राइंग देखी थी वो मैंने इस तरह से रख के बनाई थी, इस तरह से। सो गाइस मैंने आपको ऑलमोस्ट सब कुछ दिखा दिया, टेबल, लाइटिंग और किस तरह से शूट करता हूँ और बाकी सब भी। बाकी ये मेरे पास एक ट्राईपॉड है जो कि मैंने बाय किया था सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का, जो कि काफ़ी ऊंचा है, आप देख सकते हैं यहाँ तक है, ऑलमोस्ट मेरी हाइट तक ही है। तो इससे मैं अपनी सारी फेस कैम वीडियो शूट कर लेता हूँ। सो गाइज आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और मैंने जितनी भी चीज़ें दिखाई आपको इस वीडियो में, ये मेरे पास पहले नहीं था, जैसे कि आपने देखा होगा मेरी पुराने वीडियोज़ में। मैंने धीरे धीरे करके ही सब कुछ बाय किया है खुद से। पहले तो मैं ये बोर्ड का यूज़ करता था और ये चेयर्स का, जो कि आपने देखी होगी मेरी वीडियोस पुरानी, मैंने बता रखा है। तो कुछ इस तरह से मैं अपनी पहले वीडियो शूट करता था और अभी किस तरह से करता हूँ मैं आपको दिखा दी। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करके जरूर जाना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना और वीडियोस के लिए। तो बस मिलता है अगले वीडियो में, थैंक यू सो मच. और हाँ, इसी तरह से प्यार और सपोर्ट देते रहना। तो बस चलो मिलता है अगले वीडियो में।